जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव। आषाढ़ गुप्त नवरात्रि माँ आदि शक्ति की पूजा अर्चना के लिए समर्पित है। इस बार आषाढ़ गुप्त नवरात्रि 6 जुलाई से शुरू हो चुके हैं। इस दौरान माँ दुर्गा की पूजा गुप्त रूप से करने का विधान है। अगर आप नवरात्रि के नौ दिन नौ तरह के दिए जलाते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहद फलदायी साबित होता है। इसलिए कि ये जो गुप्त नवरात्रि होते हैं बहुत ही ज़्यादा विशेष होते हैं। अगर आप माँ की नौ दिन के व्रत पूजा आराधना नहीं कर पा रहे तो कोई बात नहीं, आप पूरे नौ दिन इस प्रकार से अगर दीपक प्रज्वलित करेंगे माँ के नौ रूपों के अलग अलग स्वरूप के हिसाब से, तो आपके घर में सुख समृद्धि सदैव बनी रहेगी। माँ दुर्गा की विशेष कृपा आपके ऊपर सदैव बनी रहेगी। तो सबसे पहला दिन नवरात्रि के आपने घी का दीपक प्रज्वलित करना है माँ दुर्गा के समक्ष। और आप जानते हैं जब आप घी का दीपक पहले दिन जलाते हैं तो माँ दुर्गा आपको आशीर्वाद प्रदान करती है, आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घी का दीपक जलाने से माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपको प्राप्त होती है, आपके घर में धन दौलत में वृद्धि होती है। स्वास्थ्य संबंधी कोई भी परेशानी आपके घर में नहीं होती, माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा प्राप्त होती है, लंबी काया और लंबी आयु प्राप्त होती है। दूसरे दिन गुप्त नवरात्रि की ये दिन जो होता है माँ तारा देवी का होता है, माँ विद्या की देवी तारा देवी। माँ तारा देवी के लिए आप इस दिन सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें, इससे आपके मनचाहे फल की प्राप्ति होती है। कोई इच्छा है आपकी तो वो सोचते हुए आप दूसरे दिन सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें। गुप्त नवरात्रि के तीसरे दिन घी का दीपक जलाएं, इसलिए कि ये जो तीसरा दिन होता है माँ विद्या माता त्रिपुरा सुंदरी का होता है। इस दिन इनकी पूजा आराधना की जाती है और घी का दीपक प्रज्वलित करने से आपके घर की नेगेटिविटी दूर होती है। चौथे दिन आटे का दीपक जलाएं, इसलिए कि चौथा दिन माता भुवनेश्वरी की पूजा की जाती है। इनके सामने गेहूं के आटे का दीपक जलाने से आरोग्य, समृद्धि और ज्ञान प्राप्त होता है। इसके साथ ही शुभ परिणामों की आपको प्राप्ति भी होती है। गुप्त नवरात्रि के पांचवें दिन जलाएं घी का दीपक। घी का दीपक जलाने से माता छिन्न मस्ता की पूजा की जाती है और घी का दीपक जलाने से सबसे उत्तम माना जाता है। घी को शुद्ध, पवित्र और देवी देवताओं का प्रिय भोग भी माना जाता है। माँ छिन्नमस्ता घी के दीपक के प्रकाश से बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन में भी ऐसा प्रकाश बनाती हैं और अपनी कृपा दृष्टि आप पर सदैव बनाई रहती है। गुप्त नवरात्रि में जो छठा दिन है उस दिन सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करें, इसलिए कि इस दिन माँ त्रिपुर भैरवी की पूजा की जाती है। सरसों के तेल के दीपक जलाने से आपको धन लाभ प्राप्त होता है। गुप्त नवरात्रि के सातवें दिन घी का दीपक प्रज्वलित करें। इस दिन माँ धूमावती की पूजा आराधना की जाती है, जो कि आपको मोक्ष और भौतिक संपदा दिलाती है। माँ धूमावती की पूजा में दिया जलाने का विशेष महत्व है। दीपक जलाने से देवी प्रसन्न होती हैं और आपके जीवन में कई सारी खुशियां लेकर आती हैं। गुप्त नवरात्रि के आठवें दिन घी का दीपक जलाएं।
गुप्त नवरात्रि के आठवें दिन माँ बंगलामुखी की पूजा होती है। उनकी पूजा में घी का दीपक जलाना बहुत ही ज़्यादा शुभ माना जाता है। अगर आप इस दिन उस दीपक में थोड़ी सी पीली सरसों भी डाल दें तो वो और भी ज़्यादा अति उत्तम हो जाएगा। माँ बंगलामुखी आपको ज्ञान, वाणी और विजय की देवी हैं जो सब कुछ देती हैं। साथ में ही नवरात्रि के नवे दिन आपको तेल का दीपक जलाना चाहिए। इस दिन माँ कमला की पूजा होती है, माता मातंगी की पूजा होती है, जो कि आपको सुख समृद्धि देती हैं। आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, जीवन के समस्त कष्ट और परेशानियां दूर होती है। इस तरह गुप्त नवरात्रि के पूरे नौ दिन जलाएं आप विशेष दीपक, आपके जीवन की समस्त कष्ट और परेशानियां अवश्य ही दूर होंगी। कमेंट्स बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखिएगा। जय माँ विंध्यवासिनी।